कर्पूर गौरम करुणावतारम संसार सारम भुजगेंद्रहारम सदा बसंतम हृदयारविंदे भवम भवानी सहितम नमामि। नमस्कार, मैं हूं ज्योतिषाचार्य डॉक्टर अरविंद त्रिपाठी। आप देख रहे हैं भाग्य गुरु कार्यक्रम। भाग्य गुरु कार्यक्रम में आपका बहुत बहुत स्वागत है। आज हम बात करेंगे कि पंचांग की क्या स्थिति है, कौन सा योग है, कौन सा तिथि है, कौन सा नक्षत्र है, कौन सा करण है, राहु काल कब है, दिशाशूल कब है, चंद्रमा किस राशि पर रहेगा, सूर्योदय कब होगा, सूर्यास्त कब होगा, चंद्रोदय कब होगा, चंद्रास्त कब होगा, ये सब बातें हम आपको विस्तार से बताएंगे। आज का महामंत्र क्या है, इस महामंत्र का जप कैसे करेंगे, जप करने से आपको क्या लाभ मिलेगा, ये भी बताएंगे। बारह राशियों के बारे में विस्तार से बात करेंगे कि किसका भाग्योदय होगा, कौन सरकारी नौकरी प्राप्त करेगा, किसको भूमि भवन से लाभ मिलेगा, किसको राजनीतिक क्षेत्र में जाना है, किसको डिप्लोमेसी में जाना है, किसको ब्यूरोक्रेसी में जाना है, किसको डेमोक्रेसी में जाना है, कौन शिक्षा के क्षेत्र में जाएगा, कौन कलाकार बनेगा, कौन फिल्म बनाएगा, कौन कहानी लिखेगा, किसको खेल के क्षेत्र में जाना है, विस्तार से बताऊंगा आपको। और किस अंक के प्रयोग करने से आपका भाग्योदय होगा, किस रंग के प्रयोग करने से आपको अपार सफलता मिलेगी, सावधानी क्या बरतें, उपाय क्या करें, ये सारी बात आपको बताएंगे। गुरु के नुस्खे भी बताऊंगा, आज जिनका जन्मदिन है उनके भी बारे में बताऊंगा आपको, और दर्शकों के प्रश्नों का उत्तर भी देंगे। आप देखते रहिए भाग्य गुरु कार्यक्रम। अब आइए हम बात करते हैं आज के पंचांग की। आज है 7 मई 2024, दिन है मंगलवार। सूर्योदय हो चुका है सुबह पाँच बज के पैंतीस मिनट पर, सूर्यास्त होगा शाम को 7 बजे। चंद्रमा रहेगा mesh rashi में, अश्विनी नक्षत्र है, कृष्ण पक्ष है, आयुष्मान योग है। आज का जो शुभ मुहूर्त है वो ग्यारह बज के पचास मिनट से लेकर के अपराह्न बारह बज के चौवालीस मिनट तक रहेगा। राहु काल है दोपहर तीन बज के उनतालीस मिनट से लेकर पाँच बज के उन्नीस मिनट तक रहेगा। उत्तर दिशा का दिशाशूल है। आज आपको एक बात का ध्यान रखना है कि चंद्रमा है mesh rashi में, तो यदि आज अपने कार्य को अच्छे से करें, मेहनत करके करें, तो आपको बड़ी सफलता मिलेगी, मान सम्मान मिलेगा, पद प्रतिष्ठा में वृद्धि होगी और आपका चतुर्दिक विकास होगा। कोई भी महत्वपूर्ण कार्य करते हैं तो राहु काल में करना नहीं चाहिए, बचना चाहिए, नहीं तो राहु काल में आपका अगर काम करते हैं तो दिक्कत होती है, इसलिए राहु काल में कोई भी कार्य न करें। यदि आप नया कार्य, नया व्यापार, नए तरह के कार्य करने की प्लान कर रहे हैं तो खास तौर से शुभ मुहूर्त में ही करने की कोशिश करें, आपके लिए अच्छा रहेगा। दिशाशूल में यात्रा एकदम न करें। अगर लगता नहीं आ रही है यात्रा तो आप क्या करें कि एक दिन पूर्व प्रस्थान निकाल करके शुभ मुहूर्त में तब यात्रा करें, यात्रा आपके लिए शुभद हो जाएगा। अब आइए हम बात करते हैं आज के महामंत्र की। आज का महामंत्र है ओम नमो हनुमते रुद्रावतराय सर्व शत्रु संहराय सर्व रोग हराय सर्व वशीकरणाय रामदूताय स्वाहा। यह जो महामंत्र है संकट मोचन हनुमान जी का है।
अगर आप किसी भी परिस्थिति में हनुमान जी की आराधना करते हैं तो आपका चतुर्दिक विकास होगा। यदि आपको लगता है कि आप रोग और शत्रु से घिरे हुए हैं, आपके ऊपर किसी तंत्र मंत्र यंत्र का प्रभाव है, मंगल के नाते शादी विवाह में दिक्कत हो रही है, पारिवारिक स्थिति खराब है, प्रॉपर्टी को लेकर के विवाद चल रहा है, ऐसे परिस्थिति में अगर किसी प्रकार की परेशानियों से जूझ रहे हो तो आप श्री हनुमान जी की आराधना करें, इस मंत्र का जप करें, आपको निश्चित रूप से बड़ी सफलता मिलेगी। जब आप इस मंत्र का जप करते हैं तो ध्यान रखेंगे कि अगर केसरिया कलर का वस्त्र धारण करके इस मंत्र का जप करते हैं तो आपके लिए लाभप्रद रहेगा। कम से कम एक माला, तीन माला का जप अवश्य करें।